So guys, this is Utkarsh और kaileena और vizier ये दोनों ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिनका पूरे prince of Persia series पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहा है, क्योंकि इनकी वजह से prince of Persia game आज इतना फेमस हुआ है। तो इस वीडियो में हम दोनों की पूरी हिस्ट्री जानेंगे और पता लगाएंगे कि दोनों का क्या इंपॉर्टेंट रोल रहा पूरे सीरीज में। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए चलो फिर शुरू करते हैं। तो kaileena एम्प्रेस ऑफ टाइम है और सैंड्स ऑफ टाइम की क्रिएटर भी। तो जब गॉड्स ने टाइम को बनाया तो उन्होंने उसके साथ kaileena को भी बनाया था ताकि टाइम को कंट्रोल करने वाला कोई हो सके। तो kaileena के पास पावर है टाइम को कंट्रोल करने की, जिसकी मदद से वो सैंड्स ऑफ टाइम को भी बना सकती है। और kaileena आइलैंड ऑफ टाइम नाम की एक जगह पर रहती है। kaileena अपनी पावर की मदद से कई सारे आर्टिफैक्ट्स बनाती है और सैंड क्रीचर्स जैसे क्रो मास्टर और शादी। पर कुछ टाइम बाद kaileena Dahaka के हाथों मारी जाती है, जिसकी वजह से सैंड्स ऑफ टाइम का क्रिएशन होता है। तो vizier एक नॉर्मल इंसान है और महाराजा का पर्सनल एडवाइजर भी। पर vizier को यहाँ कंजम्पशन नाम की एक बीमारी हो गई है, जिसकी वजह से vizier उसका क्योर ढूंढ रहा है। तब उसे आइलैंड ऑफ टाइम के बारे में पता लगता है, जहाँ पे कई सारी जादुई चीजें होती है। vizier महाराजा के साथ आइलैंड ऑफ टाइम पहुंचता है, जहाँ उसे डैगर ऑफ टाइम और एक our glass मिलता है जिसके अंदर सैंड्स ऑफ टाइम होता है। vizier को वहाँ पर एक स्टाफ भी मिलता है, जिसकी मदद से vizier अब मैजिक भी कर सकता है। डैगर ऑफ टाइम और our glass लेने के बाद महाराजा और vizier दोनों इंडिया वापस लौट जाते हैं। यहाँ vizier सैंड्स ऑफ टाइम की पावर को लेना चाहता था और इमॉर्टल होना चाहता था, पर सैंड्स ऑफ टाइम और डैगर ऑफ टाइम दोनों महाराजा के ट्रेजर वॉल्ट में लॉक थे। इसीलिए vizier पर्शिया के राजा किंग शरामान की मदद से महाराजा को मरवा देता है और बदले में किंग शरामान से कहता है कि वो जो मांगेगा किंग शरामान को उसे वो देना होगा। यहाँ प्रिंस डैगर ऑफ टाइम को ले लेता है और किंग शरामान our glass को। पर vizier को जो चीज चाहिए थी वो थी डैगर ऑफ टाइम और सैंड्स ऑफ टाइम। यहाँ सब लोग आजाद की तरफ निकल पड़ते हैं। आजाद पहुंचकर vizier प्रिंस से डैगर ऑफ टाइम से सैंड्स ऑफ टाइम को आजाद करवा देता है
Is it meant to do this? Alicia Sigataha!
और सैंड्स ऑफ टाइम रिलीज होने के बाद सारे लोग सैंड मॉन्स्टर में बदल जाते हैं, सिवाय प्रिंस, फरा और vizier के। vizier यहाँ our glass को पैलेस के सबसे टॉप पर ले जाता है। प्रिंस और फरा दोनों मिलकर our glass तक पहुंच जाते हैं, पर vizier वहाँ आ जाता है और दोनों को एक सैंड स्टॉर्म की मदद से दूर फेंक देता है।
Give me the dagger.
The dagger! He must not get the dagger!
I had faced my enemy. I had looked into his eyes, and I had lost everything.
यहाँ फरा के मरने के बाद vizier Prince के पास आता है और उसे बोलता है कि वो उसे डैगर ऑफ टाइम दे दे, बदले में वो उसे अमर बना देगा। पर प्रिंस vizier की बात नहीं मानता है और सैंड्स ऑफ टाइम की मदद से टाइम रिवाइंड कर देता है। और टाइम उसी समय वापस चले जाता है जब प्रिंस और उसकी आर्मी इंडिया पर अटैक करने वाली होती है। प्रिंस अपनी आर्मी को सिटी पर अटैक करने से रोकता है और फरा के पास जाता है। प्रिंस फरा को vizier के बारे में बताता है और vizier ये सारी बातें सुन रहा होता है। vizier का यहाँ नया प्लान होता है कि वो प्रिंस और फरा को मार दे और महाराजा और किंग शाहरमान के बीच में वॉर स्टार्ट करवा दे। पर प्रिंस किसी तरह vizier को मार देता है और डैगर ऑफ टाइम को फरा को वापस कर देता है। तो प्रिंस अपना फेट चेंज करने के लिए आइलैंड ऑफ टाइम जाता है। आइलैंड ऑफ टाइम में प्रिंस सैंड पोर्टल की मदद से उस टाइम में जाता है जब kaileena जिंदा थी। प्रिंस देखता है कि शादी kaileena पर हमला कर रही है, पर प्रिंस शादी को मार के kaileena को बचा लेता है। प्रिंस kaileena से एम्प्रेस के बारे में पूछता है, पर kaileena उसे यहाँ से जाने के लिए कहती है। kaileena Prince को बार बार याद दिलाती है कि प्रिंस अपना फेट चेंज नहीं कर सकता, पर इसके बावजूद kaileena Prince की मदद करती है उसकी जर्नी में और वाटर स्वॉर्ड और लायन स्वॉर्ड भी देती है उसे, और उसे बताती है कि अगर उसे एम्प्रेस से मिलना है तो उसे थ्रोन रूम का दरवाजा अनलॉक करना होगा। जब प्रिंस थ्रोन रूम को अनलॉक कर लेता है तो kaileena उसे बताती है कि वही एम्प्रेस ऑफ टाइम है और kaileena ने ही शादी को प्रिंस को मारने के लिए भेजा था। फिर kaileena और प्रिंस के बीच में फाइट होती है जिसमें प्रिंस kaileena को मार देता है,
You are a fool, Prince! No matter what you do, you still fail. Just as I have tried, and just as I have failed.
I am sorry, Kaileena.
जिसकी वजह से सैंड्स ऑफ टाइम का क्रिएशन होता है। प्रिंस फिर मास्क ऑफ रेत की मदद से उस टाइम में वापस जाता है जब उसकी kaileena से फाइट होने वाली थी, पर इस बार प्रिंस लड़ने के बजाय वहां से भागता है और kaileena को सैंड पोर्टल की मदद से प्रेजेंट में भेज देता है। जब प्रिंस kaileena को पास्ट से प्रेजेंट में लेकर आता है तब वो समझ जाता है कि अब Dahaka का अगला टारगेट kaileena है, क्योंकि kaileena प्रेजेंट को बिलोंग नहीं करती थी इसीलिए। यही Dahaka kaileena पर हमला करता है, पर प्रिंस वाटर स्वॉर्ड की मदद से Dahaka को मार देता है और kaileena को बचा लेता है।
अब प्रिंस और kaileena एक बोट की मदद से बेबीलोन की तरफ चल पड़ते हैं। बेबीलोन पहुंचकर vizier के आदमी प्रिंस और उसकी बोट को तोड़ देते हैं। एक मिनट, vizier वापस कैसे आ गया? तो सुनो, बात ये थी कि जब प्रिंस kaileena को पास्ट से प्रेजेंट में लेकर आता है तो सैंड्स ऑफ टाइम कभी बनता ही नहीं है। और जब महाराजा और vizier 7 साल बाद आइलैंड ऑफ टाइम जाते हैं तो वहाँ पे उनको सिर्फ our glass मिलता है, वो भी खाली, और डैगर ऑफ टाइम भी। इसी वजह से जो सैंड्स ऑफ टाइम में इवेंट हुए वो एक तरह से हुए ही नहीं, और vizier Prince के हाथों कभी नहीं मरा था। और अब vizier Prince की सिटी बेबीलोन पर कब्जा कर लेता है। बोट टूटने की वजह से प्रिंस और kaileena दोनों अलग हो जाते हैं। vizier के आदमी kaileena को अपने साथ vizier के पास ले जाते हैं। kaileena का पीछा करते करते प्रिंस भी vizier के पास पहुंच जाता है। यहाँ vizier डैगर ऑफ टाइम की मदद से kaileena को मार देता है और डैगर खुद को मारने से वो इमॉर्टल हो जाता है। और अब vizier अपना नया नाम जुर्वान रखता है, यानी गॉड ऑफ टाइम। kaileena के मरते ही सैंड्स ऑफ टाइम आजाद हो जाती है और पूरे शहर में फैल जाती है और सारे लोग करप्ट हो जाते हैं। यहाँ प्रिंस भी आधा करप्ट हो जाता है। यहाँ प्रिंस फरा के साथ मिलकर vizier का पीछा जारी रखता है। जब प्रिंस हैंगिंग गार्डन्स में पहुंचता है तब vizier वहां आकर फरा को किडनैप कर लेता है और प्रिंस को नीचे गिरा देता है। और प्रिंस किसी तरह सरवाइव कर जाता है और पैलेस के टॉप तक vizier के पास पहुंचता है। यहाँ दोनों के बीच में फाइट होती है और प्रिंस डैगर ऑफ टाइम की मदद से vizier को मार देता है।
This is not what the dagger promised!
vizier के मरते ही सैंड्स kaileena का रूप ले लेती है। kaileena Prince से कहती है कि ये दुनिया उसके लिए नहीं बनी है। इतना कहकर वो प्रिंस की आधी इन्फेक्शन दूर कर देती है और डैगर ऑफ टाइम को भी डिस्ट्रॉय कर देती है। और यही kaileena और vizier का एंड होता है। और इन सब के बावजूद भी दोनों बहुत ही ज्यादा पावरफुल थे। पहले बात करें vizier की, तो vizier अपने ह्यूमन फॉर्म में कई सारे मैजिकल पावर्स को पोजेस कर सकता है और अपनी कॉपी भी बना सकता है। और जुर्वान बनने के बाद vizier के पास सैंड्स की भी पावर आ जाती है। जुर्वान बनने के बाद vizier इमॉर्टल हो जाता है और किसी भी सैंड क्रीचर में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जिसकी मदद से वो उड़ सकता है और अपने हाथों से एनर्जी ब्लास्ट भी छोड़ सकता है। vizier स्टॉर्म्स तक को क्रिएट कर सकता है और किसी भी सैंड क्रीचर को कंट्रोल कर सकता है। vizier के पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी है और वो टाइम को भी मैनिपुलेट कर सकता है। तो kaileena के पास भी कई सारी गॉडली पावर्स है। kaileena कोई भी स्वॉर्ड को बड़े आराम से चला सकती है और kaileena किसी भी सैंड क्रीचर को क्रिएट कर सकती है। kaileena के मूव्स और रिफ्लेक्सेस बहुत ज्यादा तेज है और वो टेलीपोर्ट भी कर सकती है।
kaileena भी बड़े से बड़े मैजिक को पोजेस कर सकती है और दूसरों को कर्ज भी दे सकती है। तो यार यही थी vizier और kaileena की पूरी हिस्ट्री। अब मेरे को नहीं लगता कि आपको कोई कंफ्यूजन होनी चाहिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मैं भी लूंगा ऐसी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।